पांच ओगस्ट को राम मंदिर में रखने वाले शिला नयास पर सांसद मलिक ने दी बढ़ाई पिछलो लंबे समय से चलिया रही राम मंदिर के भव्य निर्मान की बात पूरी होने पर भाजपा किस तांसद श्वेत मलिक ने देश के प्रधान मंत्री का अभार जताते हुए सभी संत समाज और देशवासियों को बढ़ाई दी है बतादें की पांच ओगस्ट को देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी राम मंदिर के भव्य निर्मान का शिला नयास रखने जा रहे हैं मैं करोडो देशवासियों को बढ़ाई देता हूँ कि जिस शन का सभी को बिसबरी से इंतजार था पांच अगस्ट को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी आयोद्या में भव्य राम मंदिर का शिला नयास करने जा रहे हैं और हर देशवासि इस शन पे गौरवंदित मैसूस कर रहा है इस राम मंदिर के निर्मान के लिए करोडों की संखिया में संट समाज तेशवासियों ने लंबा संगर्ष किया लंबा केस जो है वो अदालत में चला कांग्रेस ने हर शन ये विग्न डालने का प्रयास किया कि राम मंदर का निर्मान ना हो पर मैं अभारी हूँ भारत की केंदर सरकार का निरंदर मोदी जी के नित्तम में कि उन्होंने इतना सशक्त केस अदालत में पेश किया कि जिससे आ एक मंदिर होगा तो यह हमारे सब के लिए एक गुर्वंदित चैन है मैं सभी देशवासियों को अपील करूंगा कि पांच अगस्त की रात्री को दिवाली की तरह दीप माला करें और मैं प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी और उनकी सरकार को दिल से बधाई दूगा जिनों ने सारे देशवासियों का की इच्छा को पूर्ण किया